हे नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। मेरा नाम है चंद्रिका प्रसाद। इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार और शक्तियाँ, न्यायिक पुनरावलोकन और जनहित याचिकाओं के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सर्वोच्च न्यायालय का प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। देखिए, सर्वोच्च न्यायालय का वह क्षेत्राधिकार जिसके तहत वह किसी मामले की सीधे सुनवाई करता है, वह उसका प्रारंभिक क्षेत्राधिकार कहलाता है। अनुच्छेद 131 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार का वर्णन किया गया है। ये प्रारंभिक क्षेत्राधिकार ऐसे विवाद से संबंधित हैं जिनमें विधि का कोई प्रश्न होता है। दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के तहत तीन मामलों की सुनवाई करता है, जो इस प्रकार हैं। नंबर एक, भारत सरकार तथा एक या अधिक केंद्र शासित प्रदेशों के बीच का विवाद। नंबर दो, एक ओर भारत सरकार और किसी राज्य या राज्यों का, और दूसरी ओर एक या अधिक राज्यों के बीच का विवाद। नंबर तीन, दो या दो से अधिक राज्यों का विवाद। इस तरह के विवादों का निपटारा सीधे सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निपटाया जाता है और ये उसके प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में आते हैं। अनुच्छेद बत्तीस भी प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में आता है। अनुच्छेद बत्तीस आपको पता होगा, पांच प्रकार की रिटें जारी करता है सर्वोच्च न्यायालय। नंबर दो, अपीलीय क्षेत्राधिकार। सर्वोच्च न्यायालय सिविल तथा आपराधिक सभी तरह के मामलों में अपील का अंतिम न्यायालय है। सर्वोच्च न्यायालय सिविल तथा आपराधिक सभी तरह के मामलों में अपील का अंतिम न्यायालय है। सर्वोच्च न्यायालय के अपीली क्षेत्राधिकार को चार भागों में बांटा जा सकता है। चार भाग इस प्रकार हैं, चार अनुच्छेद। नंबर एक, संवैधानिक विषयों से जुड़ी अपीलें, अनुच्छेद 132। नंबर दो, सिविल विषयों से जुड़ी अपीलें, अनुच्छेद 133। नंबर तीन, आपराधिक विषयों से जुड़ी अपीलें, अनुच्छेद 134। और नंबर चार, विशेष अनुमति से की जाने वाली अपीलें, अनुच्छेद 136। दोस्तों, अब इन चारों अनुच्छेदों को हम थोड़ा संक्षिप्त में जानेंगे कि इसका मतलब क्या है। देखिए, अनुच्छेद 132 के अनुसार, अनुच्छेद 132 के अनुसार संवैधानिक मामलों में उच्च न्यायालय के किसी निर्णय पर, उच्च न्यायालय के किसी निर्णय पर, चाहे वह दीवानी यानी कि सिविल का मामला हो या फौजदारी का, सर्वोच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है। अनुच्छेद 133 के अनुसार दीवानी मामलों में उच्च न्यायालयों के निर्णयों के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है, जब उच्च न्यायालय यह प्रमाणित कर दे कि यह मामला किसी महत्वपूर्ण कानूनी प्रश्न से है। अनुच्छेद 134 के अनुसार आपराधिक या फौजदारी मामलों में उच्च न्यायालयों के निर्णयों के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है, जब किसी अपराधी को उच्च न्यायालय ने मृत्युदंड की सजा सुनाई हो अथवा उच्च न्यायालय ने यह प्रमाणित कर दिया हो कि यह मामला सर्वोच्च न्यायालय में सुनने योग्य है। दोस्तों, अनुच्छेद 136 के अनुसार, अनुच्छेद 136 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय अपने विवेकानुसार भारत के राज्य क्षेत्र में किसी न्यायालय या अधिकरण द्वारा दिए गए किसी निर्णय या आदेश की अपील के लिए विशेष इजाज़त देकर अपने पास मंगा सकता है। दोस्तों, परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार यह क्या है, चलिए जानते हैं। संविधान के अनुच्छेद 143 के तहत राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि जब उसे यह प्रतीत हो कि विधि या तथ्य का कोई ऐसा प्रश्न उत्पन्न हो गया है कि उस पर सर्वोच्च न्यायालय की राय लेना आवश्यक है, तो वह उस प्रश्न पर तो वह तो वह उस प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से राय मांग सकता है। यहाँ एक बात ध्यान देने की यह है कि सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति को राय देने के लिए बाध्य नहीं है और न ही राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दी गई राय को मानने के लिए ही बाध्य हैं। दोस्तों, अब हम लोग पढ़ेंगे न्यायिक पुनरावलोकन के बारे में।
देखिए, न्यायिक पुनरावलोकन न्यायपालिका की वह शक्ति है जिसके द्वारा वह कार्यपालिका तथा विधायिका के उन कानूनों या आदेशों को असंवैधानिक घोषित कर सकती है जो संविधान के आदर्शों के विपरीत हो। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन का प्रावधान अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया है। अनुच्छेद एक सौ सैंतीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को संसद और विधानमंडल, अनुच्छेद एक सौ सैंतीस, अनुच्छेद एक सौ सैंतीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को संसद और विधानमंडल द्वारा पारित किसी अधिनियम तथा कार्यपालिका द्वारा दिए गए किसी आदेश की वैधानिकता का पुनरावलोकन करने का अधिकार है। अनुच्छेद तेरह राज्य के विरुद्ध नागरिकों के मूल अधिकारों के संरक्षण की गारंटी देता है। यदि राज्य द्वारा कोई ऐसी विधि यानी कि कानून बनाई जाती है जो मूल अधिकारों का उल्लंघन करती है तो न्यायालय उसको शून्य घोषित कर सकता है। इसके द्वारा न्यायालय विधियों की वैधानिक जांच करता है, इसलिए अनुच्छेद तेरह को मूल अधिकारों का प्रहरी कहा जाता है दोस्तों। यही न्यायिक न्यायिक पुनरावलोकन का आधार भी है। न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति में ना तो संविधान संशोधन द्वारा कटौती की जा सकती है और ना ही इसे हटाया जा सकता है दोस्तों। अब हम पढ़ेंगे न्यायिक पुनरावलोकन का महत्व। न्यायिक पुनरावलोकन का महत्व। नंबर एक, संविधान की सर्वोच्चता के सिद्धांत को बनाए रखने के लिए इसका महत्व है। नंबर दो, संघीय संतुलन अर्थात केंद्र एवं राज्यों के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए इसका महत्व है। नंबर तीन, नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा के लिए भी न्यायिक पुनरावलोकन का महत्व है दोस्तों। किसी विधायी अधिनियम, किसी विधायी अधिनियम अथवा कार्यपालिकी आदेश की वैधानिक किसी किसी विधायी अधिनियम अथवा कार्यपालिकी आदेश की संवैधानिक वैधता को सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय में तीन आधार पर चुनौती दी जा सकती है दोस्तों।
नंबर एक, वह मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है। नंबर दो, यह उस प्राधिकारी की सक्षमता से बाहर का है जिसने इसे बनाया है। और नंबर तीन, यह संवैधानिक प्रावधानों के प्रतिकूल है। तो इन तीनों के विपरीत अगर कोई अधिनियम या आदेश जारी होता है तो वह न्यायिक पुनरावलोकन के अंतर्गत आएगा और इसकी वैधानिकता की जांच करी जाएगी न्यायालय द्वारा। अब हम लोग पढ़ेंगे जनहित याचिकाओं के बारे में। देखिए, जनहित याचिका न्यायालय में मुकदमा दायर करने का एक आसान तरीका है। इसमें यह प्रावधान है कि अगर पीड़ित पक्ष अदालत नहीं जा सकता तो उसकी ओर से कोई व्यक्ति या संस्था न्यायालय में जाकर मुकदमा दायर कर सकता है या न्यायालय को सूचित कर सकता है। बस इसके बाद न्यायालय स्वयं उस पर पहल करके पीड़ित को न्याय दिलाती है दोस्तों। तो यही है जनहित याचिका। लोगों के हित के लिए याचिका दायर करें, उसके बाद न्यायालय खुद आगे आकर पीड़ित को न्याय दिलाती है। ये जनहित याचिका है दोस्तों। जनहित याचिका के विषय क्षेत्र। नंबर एक, बधुआ मजदूर। नंबर दो, उपेक्षित बच्चे। नंबर तीन, श्रमिक वर्ग का शोषण। नंबर चार, कैदियों का उत्पीड़न। नंबर पाँच, पुलिस द्वारा मामला दाखिल न करने पर। नंबर छः, महिलाओं पर अत्याचार, दहेज, बलात्कार, हत्या, अपहरण। नंबर सात, अनुसूचित जाति और जनजाति तथा आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों का पुलिस द्वारा उत्पीड़न की शिकायत। नंबर आठ, पर्यावरण प्रदूषण पर्यावरण प्रदूषण संबंधी याचिकाएँ। नंबर नौ, दंगा पीड़ितों की याचिकाएँ। जनहित याचिका संबंधी अवधारणा की उत्पत्ति एवं इसका विकास अमेरिका में 1960 के दशक में हुआ था। भारत में इसकी शुरुआत 1980 के दशक में की गई दोस्तों। तो इस प्रकार से यह वीडियो यहीं समाप्त होती है। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।